Hello friends, welcome back to my channel Sabita's kitchen diary. आज हम बनाएंगे Murg Rezala, जिसके लिए मैं ली हूँ हाफ किलो चिकन करी कट, एक बड़ा प्याज को ब्रेस्ता बना के इसको पतला पतला कट करके गोल्डन ब्राउन करके मैं फ्राई करके रखी हूँ। एक टेबल स्पून मैं ली हूँ जिंजर गार्लिक पेस्ट जो घर में बनाया हुआ है, एक कटोरा दही और एक मिही सा पेस्ट हम बनाएंगे। और पेस्ट के लिए मैं ली हूँ खसखस एक टेबल स्पून, एक टेबल स्पून रॉ नारियल या कच्चा नारियल और 10 से 12 आमंड। अभी हम लोग क्या करेंगे ना, चिकन को मैरिनेट करेंगे। चिकन को अच्छा से पानी निचोड़ लीजिए धो के। उसके बाद हम मिलाएंगे जितना दही मैं ली थी एक कटोरा, हाफ कटोरा दही हम इसमें मैरिनेशन के लिए यूज़ करेंगे। उसके बाद हम इसमें डालेंगे एक tablespoon ginger garlic paste और salt according to the taste and one tablespoon sorry one teaspoon coriander powder. Coriander powder को मैं घर में यहाँ पे एक्चुअली प्रिपेयर की हूँ। कोरिएंडर सीड्स लेके उसको धो के सुखा के उसका पाउडर मैं बनाई हूँ। मैं ट्राई करती हूँ एक्चुअली घर का पिसा हुआ मसाला यूज़ करने के लिए, उसका फ्लेवर कुछ अलग होता है। अभी हम चिकन को आ, हाथ हाथ से अच्छा से मैरिनेट करेंगे। मैरिनेट करने के टाइम जो ब्रेस्ता हम लोग प्रिपेयर करके रखे थे उसमें से एक आ, स्पून ब्रेस्ता हम मैरिनेशन में यूज करेंगे। इसका फ्लेवर कुछ अलग होती है। और ये जो प्रिपरेशन है chickenrezala या Murg Rezala का, ये पहले मेरे चैनल में और एक Murg Rezala का रेसिपी है उससे अलग है। ये थोड़ा डिफरेंट स्टाइल का है। ये टिपिकल जो कोलकाता में chickenrezala बनाया जाता है वो टाइप का नहीं है। इसमें मैं थोड़ा मेरा ट्विस्ट दी हूँ। आप लोग प्लीज़ इसको आपके किचन में ट्राई कीजिएगा। ये बहुत लाजवाब बनता है और बहुत डिलीशियस है, बहुत एक यमी रेसिपी है। अभी पूजा आ रहा है, आप लोगों को मैंने बहुत नया नया रेसिपी दिखाऊंगी, आप लोग पूजा का टाइम उसको ट्राई कर सकते हैं। अभी हम कढ़ाई लेंगे, कढ़ाई में लेंगे सनफ्लावर ऑयल या रिफाइंड सनफ्लावर ऑयल 1 टेबलस्पून। उसमें डालेंगे दो सूखी मिर्च, होल रेड चिली एंड 2 तेज़पत्ता। और इसमें आप डाल सकते हैं होल गरम मसाला जैसे पेपरकॉर्न हुआ, लौंग, ग्रीन इलायची एंड दालचीनी। उसके बाद वो आ, हम डालेंगे मैरिनेटेड किया हुआ चिकन। चिकन को ज़रूर मैरिनेट करके 1 घंटा रखिए, सो that उसका, उसका जो मसाला है उसके अंदर आ, चला जाएगा और वो उसमें से टेस्ट बहुत अच्छा आता है। अभी हाई फ्लेम में रख के हम चिकन को फ्राई करेंगे। ये चिकन फ्राई हम लोगों को ज़्यादा टाइम करना नहीं पड़ता है क्योंकि चिकन गल जाता है। 2 से 3 मिनट हाई फ्लेम में इसको करिएगा, क्योंकि आप गैस का फ्लेम लो कर दोगे तो इसमें से पानी निकलेगा। आज आज यूजुअल चिकन पानी छोड़ता है, उसके बाद हम लोग इसमें दही भी डाले हैं तो बहुत ज़्यादा पानी पानी हो जाएगा, सो उसका टेस्ट इतना अच्छा नहीं आता है। ये जो चिकन प्रिपरेशन है, हर कोई चिकन प्रिपरेशन का एक ट्रिक होता है, वो ट्रिक हम लोग फॉलो करेंगे तो सेम चिकन बहुत अच्छा स्वाद से आप लोगों को मिल जाएगा। बहुत बार लोग कंप्लेन करते हैं कि सेम रेसिपी हम लोग घर में ट्राई किए हैं बट इतना अच्छा नहीं होता है, बट आप लोग प्लीज़ इसको फॉलो कीजिए स्टेप बाय स्टेप। अभी मैं जो हाफ दही था उसमें थोड़ा सा जायफल और लौंग का पाउडर मिलाई हूँ, थोड़ा सा मिलाइए, अदरवाइज ये बिटर टेस्ट देगा। आप लोगों को दो लौंग और थोड़ा सा जायफल या नटमेग उसको पाउडर करके इसमें दही में मिलाना है। मिला के अच्छा से फेंट लीजिएगा। अभी आप लोग देख पा रहे हैं मैंने वो जो नारियल खसखस और आमंड का एक पेस्ट बनाई हूँ। आप लोग हाफ आमंड हाफ कैशू भी एक पेस्ट में यूज कर सकते हैं। मैंने इसको थोड़ा हेल्दी बनाने का कोशिश कर रही हूँ, इसलिए मैंने कैशू नट्स यूज़ नहीं किया। अभी आप देख पा रहे हैं मेरे चिकन का कलर चेंज हो गया है। चिकन लगभग fifty to sixty percent cook हो गया है और आप, आप इसको मीडियम हाई फ्लेम में रखिए। अभी हम इसमें यूज करेंगे हमारा जो वेट मसाला। वेट मसाला में हम लोग पहले डालेंगे एक्चुअली जो पेस्ट में बनाई थी नारियल को, नारियल खसखस और आमंड देके, वो पेस्ट को डालने के बाद हम लोग इसको मिक्स कर लेंगे अच्छा से। ये पेस्ट एक बहुत अच्छा सा फ्लेवर देता है, बहुत अच्छा सा एक टेक्सचर भी देता है Murg Rezala को। आप लोगों को पता है कि मेरा कहा इन हाउस किचन चलता है, मैं हरदम ट्राई करती हूँ ट्रेडिशनल जो प्रिपरेशन है, जो ऑथेंटिक प्रिपरेशन है उसको वही हिसाब से रखूँ, बट उसको जब मैं ट्विस्ट कुछ देती हूँ, मैं एक डिस्क्लेमर पहले से दे देती हूँ कि इसको मैं थोड़ा सा चेंज किया, बट चेंज करने से आप लोगों को दूसरा तीसरा चौथा वाला टेस्ट भी समझ में आएगा। कभी-कभी क्या होता है ना, आप लोग थोड़ा सा इसको चेंज करने से टेस्ट में भी आप लोगों का थोड़ा सा चेंज होता है और खाने के लिए भी अच्छा लगता है। अभी मेरा वो पेस्ट के साथ चिकन ऑलरेडी कुक हो गया है। मैंने उसको two to three minutes medium flame में छोड़ दी हूँ। उसके बाद हम लोग इसमें डालेंगे एक्चुअली वो जो दही, जो दही में मैंने नटमेग पाउडर और लौंग का पाउडर, क्लोव पाउडर मिक्स करके रखी थी। ये एक फ्लेवरफुल कर्ड है। यही से मैंने यही सिचुएशन में आप लोग ये इसको डालने के बाद उसमें डाल देंगे बाकी का जो ब्रेस्ता, जो फ्राइड ऑनियन हम लोग रखे थे, हाफ यूज किए थे मैरिनेशन में, हाफ रखे थे, सो इसको ऐड कर देंगे चिकन में। आप बिलीव नहीं करोगे, मैं अभी वॉइस ओवर देने के टाइम मेरे मुंह में पानी आ रहा है। ये इतना टेस्टी हुआ था, इसका टेक्सचर और टेस्ट दोनों बहुत अच्छा आया था। तो आप लोगों को मेरा रिक्वेस्ट है कि इसको बना के देखिएगा और इसको करने के लिए ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, वो बहुत जल्दी आ, हो जाता है। इसका cooking time ten to twelve minutes है। टेन टू ट्वेल्व मिनट्स में अच्छा से कुक होके वो रेडी हो जाता है। अभी इसमें हम डालेंगे हरा धनिया बारीक कटा हुआ। जनरली जो चिकन रेजेला कोलकाता में प्रिपेयर किया जाता है उसमें धनिया पत्ता या कोरिएंडर लीव्स का यूसेज नहीं होता, बट इसमें मैं डाली हूँ खूब सारा coriander leaves, green chilli and थोड़ा सा घी एंड जो ब्रेस्ता जो लास्ट का था हिस्सा उसको मैंने मैरिनेशन में यूज़ करूँगी। अभी हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा गरम मसाला पाउडर। ये गरम मसाला घर का बनाया हुआ है, आपको जो गरम मसाला अच्छा लगता है वो गरम मसाला का फ्लेवर आप यूज कर सकते हैं। अब घर का बना हुआ गरम मसाला का फ्लेवर थोड़ा अलग होता है, या आप मार्केट से ख़रीद के एम डी एच या कोई भी ब्रांड का गरम मसाला यूज़ करेंगे तो फ्लेवर थोड़ा सा अलग आएगा। इसमें जैसे मैंने बोली घर का आ, घर में पिसा हुआ गरम मसाला मैं यूज कर रही हूँ। अभी मेरा Murg Rezala लगभग रेडी है। मैं इसको आप लोगों को एक सर्विंग डिश में सर्व करके दिखाऊंगी। जब Murg Rezala प्रिपेयर हो जाएगा उसको ढक्कन लगा के एक मिनट छोड़ दीजिएगा, सो that जितना सारा आ, मसाला हम लोगों ने फ्लेवर हम लोगों ने यूज किए हैं वो इन्फ्यूज़ हो जाएगा चिकन के अंदर। सो आपको देख के किस किस का मुंह में पानी आ रहा है, इसको आप लोग आ, रोटी, पराठा, लच्छा पराठा, नान किसी के साथ भी खा सकते हैं। बिरयानी के साथ भी Murg Rezala बहुत अच्छा लगता है। आप देखिए मैंने इसको सर्व कर दिया सर्विंग डिश में। ये कितना कितना डिलीशियस दिख रहा है, वो जितना डिलीशियस दिखने के लिए है उतना खाने के लिए हुआ था। आशा करती हूँ ये वाला Murg Rezala आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा आपके किचन में। अच्छा लगा तो do like, share and subscribe to my channel. आप लोगों के लिए मैं बहुत एक अच्छा अच्छा डिश लेके हाजिर हो जाऊंगी बहुत जल्द। तब तक के लिए बाय बाय, टाटा।